हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों मैं प्रकाश कुमावत आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Rank Digital पे। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Chrome browser पे अपनी email ID या गूगल अकाउंट को कैसे चेंज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो Chrome browser है उसमें आप एक email ID की जगह अपना दूसरा email ID कैसे लॉगिन करें। तो दोस्तों हमारे वीडियो के साथ बने रहे। तो चलते हैं दोस्तों Chrome browser पे। Chrome browser में दोस्तों आपको जाना है ऊपर ही ऊपर ये जो थ्री डॉट दिख रहे हैं उस पे। उस पे जाने के बाद में दोस्तों आपको नीचे जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने के बाद में दोस्तों आपको ऊपर आपकी जो email ID, email account आपने जो लॉगिन करके रखा है उसका लोगो फोटो दिख रहा है, आईडी दिख रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको मान लीजिए ये ऊपर वाली मेरी आईडी अभी चल रही है, मेरे को दूसरी email ID लॉगिन करनी है, तो आपको दोस्तों नीचे ऑप्शन मिल रहा है sign out and turn off sense. तो दोस्तों अगर इससे आप कंटिन्यू करोगे तो इस आईडी का आपके Chrome browser से साइन आउट हो जाएगी और आपको ये बॉक्स का चिन्ह दिख रहा है, इसको क्लिक करके करते हो तो इसमें से आपका डाटा जो है वो भी डिलीट हो जाएगा। तो आपको अगर डाटा नहीं डिलीट करना, केवल आपको email ID रिमूव करनी है, तो इसको आप क्लिक मत कीजिए और कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू करने के बाद में दोस्तों यहाँ से आपकी email ID रिमूव हो चुकी है। अब आपको दूसरी email ID यहाँ पे लॉगिन करने के लिए यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ एक email ID दिखेगी और यहाँ तीर का निशान दिख रहा है, उस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको जो आपकी email ID है उसकी लिस्ट ओपन हो जाती है। अभी मेरे फ़ोन में दो email ID चल रही है, तो मैं इनमें से चूज़ कर लूँगा दूसरी वाली जिसको मुझे लॉगिन करना है। चूज़ करने के बाद में दोस्तों इसको करना है यस I am इन, और इसको दोस्तों आपको कर लेना है कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद में दोस्तों आप देख सकते हो आपकी जो दूसरी email ID थी वो लॉगिन हो चुकी है। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपने Chrome browser पे अपनी email ID को चेंज कर सकते हो। तो वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों।